वो बिल्कुल ना बलत होते हैं, ना आशना होते हैं, उन्हें नहीं पता होता है कि हमें अगने तीन साथ क्या करना है, तो जाहिए से बात है, क्योंकि पीजी का कोई ऐसा करिकलम नहीं होता है, जिसमें रेगुलर तो आपको के कलास, क्या होता है, तो ये बहुत बड़ी बात, उसके बाद जो इंटर्नल टीचर है, सारे डिपार्टमेंट्स, जितने डिपार्टमें नें पीजी हैं, इंटर्नल टीचर करें, 14-15 फिप्टीन, तो नहीं वालूम, लेकिन उसी के प्राउप से अपने पार्टमेंट्स, हम सब बखुबी वाकिफ हैं कि आज हम लोग पीजी ओरियंटेशन प्रोगराम के एक्तितामी तक्रीब में तश्रीफ फर्मा हैं और ये वुजश्टा माइना तेरा तारिक से शुरू हुआ था और आठ को एक्तिताम को पोचा था अल्ला के फजल करम से ये प्रोगराम इंत्याई काम्याबरा इन बार करने की हिडायत की गई है की गई थी जिसमें इस साल जो तल्बा दाफिल हुए इस कॉलेज में उनके लिए था लेकिन यहां के असाद्जा ने तीनों साल के पीजी को शामिल करके इस कॉराम को और बेफूर्सूरत बना दिया मालूमात अवजा थे पीजी की तालीम हिंदोस्तान के मुफ्तलिफ कालेजेज में अभी हो रही है देशनल इस्चूटर गुनाने में निसेल परजंट एक से एक रिसर्ट के बारे में सब में अपना अपना परजंटिया उस सन्टार लेकर यह संबलने के पाद भी आप लोग का यह मैं ही कर सकता हूं पिर अभी आप लोग का सुष्टा इस में शुयूर्स भी अधी को पता है कि आज हम लोग वीरेटेज सेशन में जमा हुए हैं यह वेलिटेक्टिन सेशन है बिसिकली PG ओर्येंटेशन प्रोग्राम का जो MCISM के डारेक्शन के वज़े से इस बार पहरी बार इसका इन्यकाज किया गया चुकि इससे पहले UG में यह प्रोग्राम स्टार्ट हो चुका था और उसके जो फिडबैक थे वो हम लोग धरूर कहने देख पा रहे थे यह मन में हमारे भी था कि ऐसा प्रोग्राम PG में भी होना चाहिए ताकि आने वाले जो बच्चे हैं या स्टूरेंट हैं या स्कोलर्स हैं उनको पता चले कि हमें अगले तीन साथ क्या करना है शायद यह मन की दिल की बात भी जो NCISM को सुनी गई या NCISM ने उसको सुना और वहराम उन्होंने एक इसाब प्रोग्राम लॉंच किया जो अब मुझे लगता है कि आने वाले हर साल ये PG orientation प्रोग्राम चलेगा तो सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूँ लुक्ति नहीं इल्म वह दाउलत है जो कभी लुठती नहीं इल्म वह दाउलत है तो रेस्टेक्टे फिसन है तो रेस्टेक्टेश्टे और अध्यार आज आंग्वग PG orientation प्रोग्राम के विली दिक्तरी सेरिमनी के मोगे पार अधमाद खां ओडिटूरियम में आज हम इतने दुनों में आपने आपने प्रोग्राम चला इस प्रोग्राम में आपने इंटर्नेशनल नेशनल और अपने यहां के फैकेर्टिस का लेक्टर सुना यानि यह तो एक लेक्टर था इस्पेसलिंग ठर्ट बैक्टराउं कि यह तीनों बैक्ट को इससे फैदा क्या हुआ इस फैदा क्या हुआ इसका पैदा में गया कि कैसे रिसर्च की जाती है